हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत करती हूँ अपने चैनल पर एक और रेसिपी के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम यहाँ पे मूली के पत्तों की रेसिपी बनाने जा रहे हैं। वैसे हमारे यहाँ पे इसे भुजिया भी कहते हैं, भूजी भी कहते हैं, फर्जी भी कहते हैं, कई नामों से जाना जाता है इसको फ्रेंड्स। और आप इसे पराठों के साथ खाइएगा, बड़ी टेस्टी और यमी सी लगने वाली है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो देखिएगा, मैंने यहाँ पे मूली के पत्ते लिए हैं, इनको मैंने कट कर लिया है। आप चाहें तो मूली को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसमें दो से तीन मूलियाँ कट करके डाल दी हैं। तो अब हमें इनको बहुत अच्छे तरीके से वॉश करना है, यानी कि थोड़ी बहुत मिट्टी इनमें आ ही जाती है, थोड़ी बहुत गंदगी आ जाती है, तो वो अच्छे से साफ़ हो जाएगी और धोकर हम इनको उबालेंगे। तो बस इसमें आप आधा गिलास या एक गिलास पानी डालिएगा, क्योंकि पत्तों में भी थोड़ा पानी होता है इसलिए। और यहाँ पे मैं आधा चम्मच नमक का यूज़ कर रही हूँ, ये छोटी चम्मच है तो आधा चम्मच ही आपको इसमें नमक डालना है। और अब हम इसको दो सीटी यहाँ पे आने तक उबालेंगे। तो जब इस कुकर का प्रेशर निकल जाए तो उसके बाद ही आप कुकर को खोलिएगा और उसमें जो ये पत्ती और ये मूलियाँ थी इनको हम निकाल लेंगे एक छलनी में। तो इनको हम पानी से वॉश कर लेंगे, क्योंकि जो मूली होती है बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएंगी उबलने के बाद, तो इसीलिए इनको मैंने यहाँ पे वॉश कर लिया है। तो ये ठंडी हो गई हैं। तो फ्रेंड्स, मूलियों में पानी रह जाता है तो इनके पत्तों में भी। तो देखिएगा, इनको जब हम बनाएंगे तो बनाने से पहले इनका हम पानी निकाल देंगे। तो देखिएगा, हाथ से दबाते हुए आपको इस तरीके से इनका पानी निकाल लेना है। तो सारे पत्तों का पानी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे फ्रेंड्स। तो देखिएगा, यहाँ पर मैंने सारी भुजिया को तैयार कर लिया है। तो बस कुछ ऐसी ही नज़र आएगी ये पानी निकलने के बाद। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो बस अब हमें इसमें तड़का ही लगाना है। तो कढ़ाई को गैस पे रख दिया है और गैस को आप मीडियम फ्लेम पर रखिएगा। तो देखिएगा, मैंने यहाँ पे आधा कप ऑयल लिया है, तो आप चाहे कम भी ले सकते हैं। तो ये जो भुर्जी है ये ज़्यादा ऑयल में ही अच्छी लगती है, इसलिए मैंने ज़्यादा ऑयल लिया है। और इसमें मैं डालूंगी आधा चम्मच से कम जीरा। और जब यह जीरा चटक जाएगा तो हम इसमें डालेंगे लहसुन, क्योंकि मैं लहसुन का तड़का देने वाली हूँ इसमें। तो मैंने थोड़ा लहसुन ज़्यादा ही लिया है, आप कम भी ले सकते हैं। तो अब हमें इसको सुनहरा करना है। तो जब लहसुन सुनहरा हो जाएगा तब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। आप गैस को हाई फ्लेम पे मत करिएगा, मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। तो देखिएगा, इसका कलर चेंज हो गया है, हल्का गोल्डन हो गया है। तो इसके बाद मैंने यहाँ पे नमक डाला है। तो नमक कम ही डालना है, क्योंकि हमने जब इनको उबाला था तब भी हमने नमक डाला था। और लाल मिर्च पाउडर थोड़ा ज़्यादा डालेंगे, क्योंकि थोड़ा चटपटा बनाने वाले हैं इसको, आप कम भी डाल सकते हैं। तो सब्जी मसाला और चाट मसाला ऐड कीजिएगा, लेकिन हम यहाँ पर हल्दी का यूज़ नहीं कर रहे हैं, क्योंकि ये जो भुर्जी होती है बिना हल्दी के ही बनती है। तो अगर आप चाहते हैं तो आप हल्दी इसमें डाल सकते हैं।
तो बस एक मिनट लगेगा मसालों को भुनने में। तो जब मसाले हमारे यहाँ पे भुन जाएँगे तो उसके बाद हमने जो मूलियों का पानी निकाल के रखा था मूली के पत्तों का, उसको हम इसमें डाल देंगे। सारा एक साथ डाल देते हैं और बहुत ही अच्छे तरीके से आपको इन्हें मिक्स करना है। यानी कि सारे जो मसाले हैं वह इन पत्तों में अच्छे से मिक्स हो जाने चाहिए। तो गैस को आपको मीडियम फ्लेम पर ही रखना है। तो देखिए मैंने तो बहुत अच्छे तरीके से इनको मिक्स कर दिया है यहाँ पे। तो चलिए इनको अब कढ़ाई से निकाल लेते हैं फ्रेंड्स। और देखिएगा मैं तो यहाँ पे इनको सर्व भी कर रही हूँ। तो लग रही है ना बहुत ही ज़्यादा यमी सी रेसिपी। तो बस फ्रेंड्स आप भी इनको ऐसे ही बनाइएगा। आप यकीन मानिए बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनने वाली है, बहुत ही इजी सी भी है, बिल्कुल भी झंझट नहीं होता है इसको बनाने में। तो चलिए फ्रेंड्स, आपको रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो चलिए अब हम मिलते हैं एक और नई रेसिपी में, एक और नई वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।